SQL video tutorial series में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखेंगे कि Oracle SQL Developer में हम टेबल कैसे क्रिएट करते हैं, राइट। तो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जिस भी स्कीमा में आपको टेबल क्रिएट करना हो, सबसे पहले उससे आप कनेक्ट हो जाइए। उसके बाद टेबल्स ये फोल्डर दिख रहा होगा, इस पर राइट क्लिक करना है और न्यू टेबल पे क्लिक करना है। तो Create Table का जो विंडो होता है वो ओपन हो जाएगा, राइट। यहाँ पे आपको स्कीमा दिखाई देगा, राइट। चूँकि मैंने स्कॉट स्कीमा में सेलेक्ट किया है तो स्कॉट ऑटोमेटिकली सेलेक्ट है। इन केस आप टेबल दूसरे स्कीमा में क्रिएट करना चाहते हैं तो आप वो स्कीमा सेलेक्ट कर लें। उसके बाद यहाँ टेबल नेम देना है। Let's say कि मैं पीपल करके टेबल क्रिएट करना चाहता हूँ, राइट। ये टेबल नेम और टेबल कॉलम केस इनसेंसिटिव होता है, राइट। मैं कैपिटल में दे रहा हूँ, but even though if you specify in small letter तो भी ठीक ही है, स्मॉल या कैपिटल एक ही बात है। उसका टेबल नेम हमने दे दिया, राइट। उसके बाद उसके बाद यहाँ कॉलम, फर्स्ट कॉलम डिफाइन करना है। तो फर्स्ट कॉलम लेट से कि मैंने आईडी दे दिया, राइट। उसके बाद ये डेटा टाइप है, राइट, कौन सा डेटा टाइप चाहिए। तो लेट से कि मैंने नंबर चूज कर लिया, नंबर है। साइज यहाँ दे सकते हो, तो साइज मैं छोड़ देता हूँ अभी, जो डिफ़ॉल्ट साइज होगा वो ले लेगा। उसके बाद उसके बाद बाकी यहाँ यहाँ आप कुछ कमेंट भी दे सकता है। मैं बोलूँगा यहाँ पर like it is primary key. अभी तक मैंने इसे प्राइमरी की नहीं बनाया है, राइट। तो इसे प्राइमरी की बनाने के लिए लेफ्ट साइड में पी के लिखा होगा, जस्ट यहाँ क्लिक कर देना होगा। तो इसे प्राइमरी की, प्राइमरी की क्या होता है, किसी भी टेबल में क्या होता है, वो यूनिक की होता है और not null constant उस पर अप्लाई हो जाता है ऑटोमेटिकली। जैसे मैंने प्राइमरी की किया तो not null automatically यहाँ सेलेक्ट हो गया, राइट। तो ये तो हो गया first column. Second column add करने के लिए आपको ये जो प्लस साइन है इस पर क्लिक करना है, राइट। तो let's say हम सेकेंड कॉलम है, नेम मैं दे दिया। उसके बाद डेटा टाइप वर्क है, that's fine. यहाँ साइज आपको देना है, तो साइज लेट से कि मैं साइज दे देता हूँ सिक्सटी, राइट। और इसे भी इस इस पर भी मैं not null constraint apply करना चाहता हूँ, ताकि जब भी कोई यूजर इसमें डेटा इंसर्ट करे तो उसे नेम का वैल्यू देना ही पड़ेगा, right. That's why I have specified at not null, right, not null. Default value यहाँ कुछ भी हम नहीं दे रहे हैं, ठीक है। फिर इस पर क्लिक करते हैं। फिर लेट्स से कि नेक्स्ट जो है एज मैं ले लेता हूँ, राइट। एज डेटा टाइप मैं यहाँ इंट लूँगा, इंट Oracle में भी एग्जिस्ट करता है, इसे इंट रहने देता हूँ क्योंकि एज है, राइट। और इस पर भी मैं not null constant apply कर देता हूँ और डिफ़ॉल्ट वैल्यू not null कर दिया तो ये तो यूजर को सप्लाई करना ही होगा। लेट्स से इसके इसको मैं छोड़ देता हूँ कि आ, नॉट नल इस पर अप्लाई नहीं करते हैं, राइट। डिफ़ॉल्ट वैल्यू यदि यूजर इसका वैल्यू नहीं डाला तो जीरो ले लेगा, डिफ़ॉल्ट वैल्यू जीरो ले लेगा यदि, राइट। फिर नेक्स्ट यहाँ पे मैं ऐड करता हूँ let's say email, right, email column करते हैं, वर्क एयर ही रहने देते हैं, इसका साइज दे देते हैं let's say कि फोर्टी, और इसे भी नॉट नल हम अप्लाई कर देते हैं, राइट। तो इतने कॉलम हो गए, अब इतना ही रहने देते हैं, राइट। अब यहाँ कुछ कुछ बेसिकली यहाँ पर कुछ कुछ चीज़ें हैं जो आपको दिमाग में रखना है, जैसे ये एरो है, राइट। लेट से कि ईमेल को हमको सब टॉप में ले जाना है, तो ये जो एरो है ऐसे क्लिक कीजिए तो टॉप में ले जाएगा। उसी तरह जैसे सेकेंड बॉटम वाला एरो है, बॉटम में फिर से ईमेल को लाना है तो बॉटम में ले आए, राइट। लेट से कि मैं नेम को सेलेक्ट करता हूँ, राइट, नेम को सेलेक्ट करता हूँ, नेम को नीचे लाना है वन स्टेप बाय, ये एज पहले देता हूँ फिर नेम बाद में देता हूँ, राइट। तो ये है टॉप में किसी कॉलम को सेलेक्ट करके ले जाना है और इसको बॉटम में ले जाने वाला, ये किसी कॉलम को आप सेलेक्ट करते हैं और एक एक स्टेप से ऊपर ले जाना है, तो इसके लिए होता है, राइट। बेसिकली ऑर्डर आप किस तरह से रखना चाहते हैं, बेसिकली कॉलम का ऑर्डर आप किस तरह से रखना चाहते हैं वाइल डिफाइनिंग द टेबल, वो उसके लिए सारे बटन यूज होते हैं, राइट। उसका लेट से कि ईमेल है, उस पर मैं यूनिक कंस्ट्रेंट अप्लाई करना चाहता हूँ कि कोई भी यूजर, कोई भी पीपल, राइट, एक बार जिस यूजर से रजिस्टर हो गया इस टेबल में, वो सेकेंड सेकेंड टाइम वो ईमेल यूज नहीं हो सकता है। That's why we want to use unique constraint, right. तो इसके लिए एडवांस में जाना आपको, जैसे ही एडवांस सेलेक्ट करेंगे, राइट, तो यहाँ पे कुछ ऑप्शंस आ जाएंगे आपको, राइट, कंस्ट्रेंट, इंडेक्सेस, स्टोरेज वगैरह वगैरह, राइट। तो मैं सेलेक्ट करता हूँ, चूँकि मुझे कंस्ट्रेंट डिफाइन करना है तो कंस्ट्रेंट मैं करता हूँ, राइट। और उसके बाद ये जो प्लस साइन है उसके बाजू में ड्रॉप डाउन है, यूनिक कंस्ट्रेंट मैं यहाँ क्लिक किया, राइट। अब जब यूनिक कंस्ट्रेंट का एक यहाँ पर रो ऐड हो गया, राइट। अब किस कॉलम पे मुझे यूनिक कंस्ट्रेंट अप्लाई करना है उसको यहाँ से सेलेक्ट कर लूँगा, ये एरो का साइन देके यहाँ सेलेक्ट कर लिया, राइट। अब यूनिक कंस्ट्रेंट का नेम क्या देना है, बाय डिफ़ॉल्ट उसने पीपल अंडरस्कोर यू के दे दिया, राइट। तो मैं इसको दे देता हूँ ईमेल अंडरस्कोर यू के, राइट। आप देख सकते हो कि प्राइमरी की जनरेट हुआ है, बाय डिफ़ॉल्ट उसका नाम पीपल अंडरस्कोर पी के दे दिया है, राइट। आप चाहे तो इसे भी चेंज करना चाहे तो चेंज कर सकते हैं, राइट। अब मैंने यूनिक कंस्ट्रेंट अप्लाई कर दिया ईमेल पे, राइट। आप सेलेक्ट करेंगे, देखेंगे यूनिक ईमेल कंस्ट्रेंट अप्लाई है। तो जैसे जैसे इसको मैं सेलेक्ट किया तो प्राइमरी की किस पे, आईडी पे है डिफाइन। इसको सेलेक्ट किया तो ये बता रहा है कि ईमेल पे यूनिक कंस्ट्रेंट अप्लाई हो गया, राइट। अब मैं जाता हूँ एक कॉलम पर क्लिक करके कॉलम्स पर, तो वापस जहाँ से हम चले थे वहाँ पहुँच गए। अब आप देखोगे कि यहाँ पे आ, अब एडवांस को हम हटा देते हैं, राइट। एडवांस को हटा देंगे तो ये, ये टेबल के बाजू में डीडीएल आपको दिख रहा होगा। डीडीएल में डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज। यहाँ जाएंगे तो आपने टेबल क्रिएट करने के लिए जो जो ऑप्शन सेलेक्ट करा था, जो जो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड किया था, राइट, तो उसके बेसिस पे एक डीडीएल क्वेरी जनरेट हो जाता है, राइट। आप देख सकते हो यहाँ। अब आप चाहे तो डायरेक्टली ओके पर क्लिक करेंगे तो टेबल क्रिएट हो जाएगा। अदरवाइज आप ये जो D D S D M L S D D L D D L script है, इसको कॉपी करके इसको मैनुअली रन करके भी टेबल क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ क्लियरली अंडरस्टैंड है कि create table then table name है, आईडी जो कि नंबर टाइप है, नॉट नल कंस्ट्रेंट है, एज है, राइट, इन डिफॉल्ट वैल्यू हमने जीरो सेलेक्ट किया था, नेम उसका साइज सिक्सटी, नॉट नल कंस्ट्रेंट वगैरह वगैरह। और यहाँ देखेंगे कि ये जो है आईडी क्या है, प्राइमरी की डिफाइन है, प्राइमरी की का नेम है, तो प्राइमरी की कंस्ट्रेंट, राइट, इनेबल है। तो प्राइमरी की आप बाय डिफॉल्ट जब डिफाइन करते हो इनेबल होता है, इसे बाद में आप डिसेबल भी कर सकते हैं। उसके बाद ये ऑल्टर टेबल इशू कर रहा है और उसके बाद एक कंस्ट्रेंट ऐड कर रहा है ईमेल अंडरस्कोर यू के, मतलब यूनिक कंस्ट्रेंट ईमेल पे, राइट। तो जो जो इन्फॉर्मेशन हमने सप्लाई किया था उसके बेसिस पे डीडीएल स्क्रिप्ट जनरेट हो जाता है, right. Now I am going to click on okay, right. जैसे ही ओके पे क्लिक किया तो आप देखेंगे कि पीपल का टेबल जनरेट हो गया, राइट। अब इसमें डेटा हम कैसे इंसर्ट करेंगे, तो डेटा ये जो है आप यहाँ कॉलम वाला सिलेक्टेड है, इसमें कॉलम का इन्फॉर्मेशन दे रहा है, राइट। डेटा वाला जो टैब है उसे करेंगे तो ये डेटा में अभी कुछ भी डेटा नहीं है, तो ये जो प्लस साइन है उस पर क्लिक करके आप चाहे तो इसमें डेटा इंसर्ट कर सकते हैं। जैसे आईडी मैं वन कर लेता हूँ, एज लेट से कि थर्टी मैं एंटर कर लेता हूँ, राइट। नेम, नेम लेट से मैं के के एंटर कर देता हूँ, और ईमेल, राइट, तो ईमेल, ईमेल करना है तो लेट से K K at Gmail dot com, right. तो ये सारी इंफॉर्मेशन एंटर करने के बाद आपको ये जो साइन है कमिट का सिंबल है, या तो आप एफ इलेवन प्रेस करें, नहीं तो इस पर क्लिक करना होगा ताकि ये कमिट हो जाए। तो यहाँ नीचे मैसेज आपको दिखेगा कमिट सक्सेसफुल, मतलब ये डेटा टेबल में इंसर्ट हो चुका है। तो, तो दोस्तों इस तरह से बड़ी आसानी से आप SQL Developer में आप टेबल इजीली क्रिएट कर सकते हैं, राइट। ऑफ कोर्स जो हम किए हैं वो सीक्वल स्क्रिप्ट, डीडीएल स्क्रिप्ट लिख के भी हम टेबल जनरेट कर सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन जब Oracle SQL Developer आपके पास है तो क्यों ना हम उसका यूज करें। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और मिलते हैं अगली वीडियो में।